सुमेरियन मिथक में नर्गल मृत्यू के देवता हैं जो युद्ध, रोग और पाताल लोक से जुड़े हुए हैं। सुमेरियन मिथक कहते हैं कि वह एक उग्र और शक्तिशाली देवता था। नर्गल एनलिल के पुत्र थे, जो सिमेरियन और अकादियन पंथ के मुख्य देवता थे और निनलिल थे। उनकी संगिनी एरेश की गल थी जो पाताल लोक की रानी थी और साथ में वे कुर के राज, मृत्यू के कुशेत्र के शासक थे। नर्गल आम तोर पर विनाश, महामारी और रोक के साथ जुड़े थे। प्रकृति के कठोर और हिंसक पक्ष का प्रतिनिधित्व करते थे। कुछ पाठू में उन्हें महामारी के स्वामी या बुखार के देवता के रूप में संदर्भित किया गया था। ये प्रतिबिम्बित करता है कि प्राचीन मेसोपोटामिया में लोग बीमारियों और महामारियों को अकसर दैविय दंड के रूप में देखते थे। आत्माएं या दुष्ट आत्माओं के परिणाम के रूप में नर्गल की भूमिका मृत्यू के क्षेत्र से कहीं आगे तक पहली हुई थी। उन्हें अकसर अनुष्टानों और जादू टोनों में बुलाया जाता था ताकि बुरी आत्माओं को दूर भगाया जा सके और युद्ध में सुरक्षा प्रदान की जा सके। युद्ध के देवता के रूप में उन्हें विजय, वीरता और मैसोपुटामिया समाज के सैन्य पहलूओं के साथ मजबूती से जोड़ा जाता था नर्गल के उपासकों का मानना था कि उसे प्रसंद करके वे आपदाओं और महामारियों को रोक सकते थे